नमस्कार दोस्तों आरके लेक्ट्रोनिक जार्खन चैनल में आपका फिर से स्वागत है तो दोस्तों आज यह देख सकते हैं हमारे पास अहुजा कंपनी की BTZ 1000 वाट की एंप्लिफायर रिपियर होने के लिए आई हुई है जो कि यह बिल्कुल सोटिंग है कस्टमर का कहना है दोस्तों कि जब इसे लाइन में इस मसीन में लाइन इनपूट देता है तो देने के साथ दोस्तों घार की जो एंसी भी है वह ओफ हो जाती है तो दोस्तों इसमें सोटिंग का प्रोब्लम है और कहां से यह सौट होती है और हम किस-किस जगह पर इसे चेक करना चाहिए तो इस वीडियो में बिल्कुल किलियर बताने वाले हैं और दोस्तों इसमें कितने समान खराब होते हैं जो कि यह प्रोब्लम हमें हमें देखने को मिलता है तो सबसे पहले हम आपको इसमें जो प्रोब्लम है वह हम देख चेक करके आपको दिखाते हैं दोस्तों लाइन इनिप जैसे ही हमने स्विच काउन करता हूं तो स्रीज बल्ब जल उठती है तो दोस्तों अगर हम स्रीज बल्ब में नहीं लगाएंगे और डिरेक्ली अगर हम इसमें लाइन इंपुट करेंगे तो फिर हमारा घर का जो वायरिंग है दोस्तों वह सौट होने का खत्रा बढ़ता है तो दोस्तों इसमें इस वीडियो का पूरा कंप्लीट वाच कर लें और बिल्कुल ही इसकी इपना करें दोस्तों क्योंकि इसमें बहुत सारे समान का अगर उसमें से एक वीगर खराब हो जाए तो आपको ये इस प्रोब्लम देखने को मिलता है तो आगी दोस्तों इस अप्येटि वीडियों हमेशा आप लोगों के बीच में लाता रहता तो आज़त दोस्तों प skipped लोगों को मुश्रू कर तो दोस्तों हम फटा-फट से खोल लेते हैं भीना देर कियो हुए दोस्तों मैं आप लोगों को सिखाने के मकस्त से वीडियो बना रहा हूं तो वीडि सकते हैं क्योंकि मैं बिल्कुल ही किलियर ली बताने वाला हूं कहां कहां पार चेक करना है और कौन-कौन से समाण आपको इसमें से निया डालना है और कैसे चेक करेंगे और किस किस जगा पर हमें वह इस एंप्लिफायर को साफ नहीं किया गया होगा जिसके कारण से इसमें धूल और जाली और लग चुका है तो सबसे पहले हम इसमें अपने ब्लोवर की मदद से इसमें जो भी कजड़ा जमा हुआ हुआ उसे हम साफ कर लेंगे फिर हम आगे बात करते हैं दोस्तों तो इस एं दूसरी चैनल के लिए है तो यह अप्पली फैर और यूज़ किया गया है। ये सिंगल चैनल नहीं है ये डेबल चैनल की मशीन है। इसमें से कर हमारी एक चैनल में भी फॉल्ट आती हैं। तो यह प्रोब्लम भी हमें देखने को मिलता है इसमें रेक्टिफायर का डैयोड जो लगा हुआ है वो तीन-पीस करके लगा हुआ है तो सबसे पहले मैं आपको एक बार फिर से में लाइन इंपुट करके देख लेते हैं इसमें और देखने के बार देख सकते हैं दोस्तों आपको दन्ट का जो लाइत इसमें हल्की सी पता चल रही है तो मसीन हमारी शोटिंग है और दो चैनल में से कोई अगर कोई भी एक चैनल अगर हमारी शॉटिंग होगी तो भी यह देखने को प्रोग्लम हमें मिलती है तो हम सबसे पहले जो सप्लाई है हमें यहीं से स्टाट करना गोश्ता हूं जब भी हम ट्रास्फोर्मर जो इसकी पावर सप्लाई के लिए जो ट्रास्फोर्मर है गोल वाला तो हम से इसी से हम स्टाटिंग करेंगे और जो इसकी सप्लाई हमारी जो रेक्टिफायर ड़्ड में गई हूँ है तो हम वही पर चेक करेंगे तो सबसे पहले आपने मल्टीमीटर को कंटिनिटी मोड में सेट कर लेना है हर 사용 जो और मिटे ऑड इसके स्कालर न具 गाहिए जो औरइंग कलर की है यह देख रहां जाहे अब इस चैनल से शुरू करें या भी चैनल से शुरुआ तो आपको एक साइट से ही करनी तो सबसे पहले हम दिए खैनल से उसरो करते हैं आटा और उससे पहले दोसे पिए अपने मल्टिमेटर की कंटिनेटी मोड में रखके और इसकी जो ट्रांजिस्टर लगी हुई है टी टी ए बावन सो उसे हम कंटिनेटी में चेक कर लेंगा इसी उसके बाद इसकी जो सफ्लाई है और फिर देख लेंगे देख सकते हैं दोस्तों यह हमारी जो रेक्टिफायर इसको ब्लू कलर कोड़नेश्ण करें तो इक काम नहीं चलता है तो उसके लिए आपको 60 वाट कायरन रखना पड़ेगा तो जैसे कि हमने रखा हुआ है तो दोस्तों वीडियो आप बिल्कुली अस्कीप नहीं करना है क्योंकि अगर आप स्कीप करते हैं तो साइध आपसे कुछ न कुछ यहां पर मीश हो जाएगी और को ऐसा पॉइंट आपकी हुए उससे यह एक वायर जो है पहले से खुला हुआ है तो दोस्तों इससे तो कुछ सक जा रहा है यह हमारी जो चैनल ए है जो चैनल एक के तरफ शही फॉल्ट नजर आ रहा है दोस्तों तो एक बार हमें क्या करेंगे फिर से इसमें लाइन इंपूट करके देख ल लगा दिया है तो केमरे को में यहां से उतार लेते हैं और उतारने के साथ हमारी चैनल बॉल्ब ब्लकुल ठीक है दोस्तों algunas से स्विज को मंव्ल आम करें इसा क्योigor हमारी चैनल बी जो है जोन बी यह ओन हो चुकी है और जोन ए जो है बिल्कुल बंद है देख सकते हैं यहां से तो दोस्तों जोन बी जो है ऑन हो चुकी है जोन ए बंद है तो दोस्तों इसे साफ पता चलता है कि जो हमारी प्रोब्लम है वो जोन ए में है तो इसे हम खोल लेते हैं और अधिलिफ जो है इना लिए तो प्ता चल गया किने कि तराट में मेсти करना है तो हम जब भी चेक करेंगे आप तो जोन हे में करेंगे तो यह धो एर खुला हुआ है इसे हम अभी सख्लों करेंगे और यह एक निचे तरफ जो लगा हुआ है यह वाला और उपर की जो ड्याब्ड लगी हुए दोनों को हम कंटिनेटी चेक कर लेंगे उसके बाद फिर मेरा अगला प्रोसेस शुरू होगा दोस्तों देख सकते हैं यहीं से हमारा यह बुलू कलर की वायर खुला हुआ था यह जो ट्रासफर्मर है इधर हमारी कोई भी प्रोब्लम नहीं दोस्तों और जो भी प्रोब्लम है हमारी यह और एक तरफ है तो देख सकते हैं यहां से भी काफी बार इसमें रिपेर किया गया है और यहां से भी दोस्तों सिलीप अगरा डाला गया है जो कभी जला हुआ होगा तो कहीं से भी रिपेर करवाया है भाई ने जो कि इसमें सिलीप अगरा लगा करके रिपेर किया गया था तो सबसे पहला काम हमारा होगा अगर यह जो ड्राइबर बोर्ड है अगर यहां पर हमारी हमें 350 की जो दो ट्रांजिस्टर लगी होती है गर यह भी हमारी सोट अब यह आगा करिए तो टीटीए बावानसों की जो ट्रांजिस्टर है अगर उसमें से भी अगर हमारी एक खराब होगी तो भी आपको यह प्रोब्लम देखने को मिलेगी तो सबसे पहला काम जो है दोस्तों यह जो दोनों डायोड है इसे हम बाहर निकाल लेंगे और इसकी कंटिनिटी पहले कि सुन सकते है इसकी भीट की 270 कशी करने है कि भीट दे दोस्तों विडियो में पूरा पलास्ट तक बने रहे हैं क्योंकि मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको इस एंप्लिफायर का पूरा टिटोरियल देने वाला हूं ताकि आप कभी भी आपके साथ कहीं से भी कोई भी कन्फिजन ना रहे और आप किलियरली इस तरह की फॉल्ट को रिप्यर खुद से कर सकें तो जब भी आपको गर इस तरह की फॉल्ट अगर मिलती है तो इस वीडियो के माध्यम से आप खुद से कर सकते हैं तो इसके जगह पर हम यूज करेंगे रेट कॉंपने की थे-स देख सकते हैं तो इससे हम यूज करेंगे और दोस्तों क्यों यह ड्याओड का फॉल्ट नहीं है अगर यह ड्याओड उक्र खराब होती है तो भी इस एम्प्लिफार में सोटिंग का समस्या आकरकर बनती है और अगर हमारा जो इस इसकी जो ड्राइबर ट्रांजिस्टर है ड्राइबर बोड में जो 30-35 ट्रांजिस्ट लगा होता है अगर वह ट्रांजिस्टर भी खराब हो तो भी शोट दिखाता है तो दोस्तों यह ड्याओड इसमें पलस और मैनस का सेंबल दिया हुआ है ताकि गलती नहों हो तो रेड़ वाले को प्लस में देना है और दोनों जो बुल्लू कलर की वायर है दोस्तों यह हमा दोस्तों वीडियो हमने काफी थोड़ी से लंबी बनाई है ताकि आपको अच्छी तरीके से समझ में आजाए और दोस्तों जब तक आप समय नहीं दीजिएगा और आप कम समय में अगर सिखना चाते हैं दोस्तों तो यह पॉसीबल नहीं है और यह दोस्तों उसमें से आप आपको अच्छी तरीके से समझ में आएगी भी नहीं तो इसके लिए मैं थोड़ी सी लंबी बनाया हूं और इस वीडियो में कम्प्लिट सोटिंग का जो प्रोब्लम होता है तो कम्प्लिट मैंने बताया है दोस्तों कहां कहां से सोटिंग होती है तो अभी हमने एक और दोस्तों जब भी आप इसे सोल्डिंग करें तो आप पतला ऐरन से सोल्डिंग नहीं करना है क्योंकि उससे दोस्तों अची तरीके से सोल्ड नहीं हो पाती है और इसमें लगवख डेड़ हमें उनकी वायर है जो की डिसी सप्लाइग के लिए है तो उतना मोटा सोल्डि है अभी जो नीचे वाली जो रेक्टिफायर डायोड है उसका एक कनेक्शन खुला हुआ है तो उसे भी हम चेक कर लेते हैं तो दोस्तों जब तक हम सटिस्फाइट नहीं होंगे जब तक हम पूरा किलियर चेक नहीं कर लेंगे तब तक इसमें हम लाइन इनपूट नहीं देना है और जब भी अगर आपके साथ ऐसी प्रोब्लम आती है तो उसे आपको श्रीज बॉल्ब में ही चेक करना है डारेक्ट में दोस्तों लाइन में अगर आप देते हैं इसको तो आपका घर का जो प्रोब्लम है वहाँ पर आपका लाइन खराब ह हो सकता है तो यजो डायोट है इसे भी अभार खुलके निकाल लेते हैं यह बी सौटिंग जे सलाग रहा इसमें तो फिर भी हम इसे बाहर निकालकर करके कनफर्म कर लेते हैं कुछ दो एक वायर इसमें खुला रहा था इसे दिम शोल्ड कर लेंगे आनि को कि कर और और उसके बाद इसकी जो निचे बनागी हुए है इसे भीन बाहर निकाल लेंगे और निकालने के बाग में से मे-पश्ण म्हार करेंगे बिल्कुल बहर कि जो डेख सकते हैं दोस्तोम डाड के हमने निकाल लिया है तो दोस्तोम अगर इस वीड्यो के माध्यम से आपके आपने कुछ नया सिखा हो तो दोस्तों कमेंट में जरूर बताईएगा और अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो इसको लाइक और शेयर जरूर किजिएगा तो यह अब देख सकते हैं इस डैड को हमने चेक करेंगे दोस्तों यहां तक तो ठीक है अभी इसकी रिडिंग बिल्कुल सही आ रही दोस्तों में तो यह अब तीसरा पीन में चेक कर लेते हैं थोड़ी सी तो दोस्तों एक किन जो है firearm हो हुआ है निए फैंटिस दस लगा हूँ दो फेरिक अब कि हम भी लगाएंगे 95 कि इस healthy सिर्ट दोष्ट वां कि पहले अअ क्या चेल हान है जुन्द कर लेते हैं तो अगर आपको मंद में अगर अब रवर नाट हों कोई सवाल हो दोस्तों तो कमेंट सेक्श्ण में जा कि आप हमसे सवाल कर सकते हैं और इस ड़ेट में कोई भी कन्फीजन नहीं दोस्तों इसमें जो भी है connection इसमें Mark किया हुआ है तो इसकी जो कोना में हैं पलास का सैन存 है फो पलस के लिए कि उसी तरिके से चुन्यक्षन किया हुआ है और होता भी एक Éरह का सारे कनेक्षन करने के बाद इसे हमeras 19 कर लेंगे तो दोस्तों इस वीडियो में हमने कहीं पर भी एडिटिंग नहीं किया है विल्कुल जो भी है विल्कुल रियल वीडियो हमने बनाया दोस्तों और हम कहीं से भी फेक वीडियो नहीं बनाते हैं इस चैनल पर आपको कभी भी गलत चीज का हमने परचार परचार नह कि कि कोई भी भाई लोग हैं दोस्तों तो आप हमारे चैनल के माध्यम से रिप्यर करने के लिए अगर आप सीख जाते हैं तो बहुत खुशी की बात है कि तो दोस्तों, यहां से हमारी दोनो डियाड लग चुकी है, अब हम एक बाद इस ड्रेवर बोर्ड को भी हम चेक कर लेंगे तो सबसे पहले हम यहां इसे एक बाद टेस्ट करके देख लेते हैं तो अभी सोटिंग बता रहा है दोस्तों हम इसे बाहर निकलेंगे और इसे हम कानफयम करने र स्थिया केसे हम बाहर निकालेंगे तो हमारे चैनल पर आपको फेक वीडियो नहीं मिलेगी और मेरे चैनल के माध़ियम से हुआ है तो दोस्तों कमेंट में जरूरू अपनी राय मुझे जरूर दें और अगर अपना कुछ सुझाओ देना चाहते हैं तो अभी कमेंट सेक्षन में अपना राय दें तो यह हमारा ड्राइबर बोड खुल चुका है चुका है के देलश्टों यहां पर त्रांजिस्टर लगे होते हैं एक षट रहुत द्थार्व यह दो सब्स्थ बिल्कुल तो सच्छ दिखाती है दोस्तों इसे भी वाउ के भी लेकर लेते हैं तो यहाँ से इस सेंपिलयी ठाइर में एक फिर ट्रिवी रणीसर डियोग है कि तो सॉर्टिनें 750 अगर वो हमारी सोट होगी तो भी यहां से सोटिंग्स बता सकती है तो फिलाली से हम खोलके पर TESTS कर लेते हैं और अगर यह सही होगी तो फिर हम इसी को रखेंगे और खराब होगी तो फिर हम चेंज करेंगे तो दोस्तों इस एंप्लिफायर में टोटल 12 ट्रांजिस्टर लगे हुए हैं टी टी ए और इसकी सप्लाइज जो है जब हम चेक करेंगे तो एक एक करके चेक करेंगे करेंगे दोस्तों चेचे यहां से हमारी कोई प्रोब्लम नहीं है ड्राइबर बोड से कोई दिकत नहीं है दोस्तों कि दोस्तों कि अगर आपके मन में कोई सवाल हो कोई डौट हो तो आप कमेंट जरूर करें हमें एक ऐसके बाद दोस्तों यहां पर दो लगए है और चारथ तो सब्सक्राइब थीज़ सब्सक्राप्य इसकी जो में ट्रांजिस्टर है उसे भी हुं चेक कर लेते है और इस ट्र prawn जिस्टर को शेट कर देंगे इसकी सही जगे पर के सोडिंग कर लीनगे इसकी जो पीन है उसे हमसाफ कर लिते हैं अगर हम साफ नाहीं करेंगे दोस्त हूं तो इसकी जो ट्रेक है तो खराब होने के चांस बढ़ जाते हैं कि दोस्तों अगर आपके पास को कोई भी एंप्लिफायर हो अहुजा कमपनी की इस वीडियो के माध्यम से आप कहीं भी हीज की चाहेंगे नहीं रिपियर करने से कर दो क्योंकि इसमें जैदा वे सकुछ प्रव्लम होता नहीं है कि अधिक। है कि अधिकतर प्रव्लम दोस्तों इसकी जो है कि टॉन के ही होती हैँ और डायोड की होती है तो हमने शेट कर लिया है और शेट करने के बाद यह-जो ट्रांजिस्ट्र है तो एक ट्रांजिस्टर से ज्राव कि आ पर ही अनृ아 बोर दोयकर न दोेarn हॉस्टं के लिए और इट्रान्जिस्टर से फिर छे हमारा उप्रड सामने एक बार क्यों juices सब्सक्राई तो कहीं न कहीं हमारी प्रोब्लम यहां से आ रही है तो थोड़ी सी कैमरे को हम बिल्कुल ट्रांजिटर के सामने कर लेते हैं जगह पर एक बार रिप्यर हुआ है है तो यहां पň यह जो रेड ऐड़ की वायर आप देख रहे हैं यह की सप्लाई के लिए है तो दोस्तों इसमें दो कल दो वायर है छेचे ट्रांजिस्टर अपरेट होती है छेचे के लिए सप्लाइप दिया हुए है पंको पहले हम इधर छेठेट रांजिस्टर का सपलाई खोल दे देंगे दोस्तों और 6 सप्लाई हमारी इदर के लिए हैं तो दौनों की सफ्लाई आप देख रहें विल्कुल किलिए आपको मैं दिखा रहा हूँ यहां से 6 टरांजिटेर लगए और इधर से 6 टरांजिटेर लगए दोस्तों करेंगे दोषाधते फाफले हम फरंट तरफ की जो सप्लाइ ज reference हम खोलेंगे यह सप्लाइंगे दोस्तों यह बायर का कनेक्शन हम खोलेंगे कि अ और खोलने के बाद है दो हुआ अ छेक्क कर लेते हैं कि का प्रोब्लम है और कि-DER से है कि इसे हम कि की एंप सुल्डिनिंग के माधियम से निकल लेंगे ऑगा है तो दोस्तों सो रेडवाली वायर आप देख रहे थे तो उस वाईर के अधियं से उसी वायर से दोसमें दोनों ट्रांजिटर में सप्लाई दिया गया है तो अगर वहां इफ के भी सुटिंग होगी तो यह दोनों ड Harm भी है। तो बताएगी कि रिदेख सक्ते हैं से जो सप्लाइः है इधर से होकरके और इस ट्राइब भाग आया हुआ है। तो यह दोनों में से टोटल क QUEöm loud करनी आज़िमें बारा है और इधर के लिए 2 में और पैदम कि चेक खोल देंगे ऑप्ले ट्रैंजिस्टर कर सप्लाइई खॉलेंगे दोस्तों तो यह चंश्टिंग दिखा रहा है यह देख सकते हैं बिल्कुल मिध्य जितने ट्रांजिस्टर हम चेक करेंगे सभी में सोटिंग आएगी कि देख सकते हैं कि इसमें भी शोटिंग आने चाहिए इसमें भी शोटिंग है कि तो यह सारे ट्राइश्टर अभी हमारा सौट दिखा रहा है तो दोस्तों फटा-फट से हम इसकी सप्लाई खोलेंगे आप तो हमने इसकी सप्लाई खोल देनी है यह देख सकते हमने इसकी सप्लाई जो है अभी खोल दिया है दोस्तों क्यों फ्रंट तरफ आगे तरफ की जो छे ट्रांजिस्टर है उसकी सप्लाई अभी हमने खोला हुआ है इसके बाद फिरन इसकी जो वांस्केर है तो अपने मल्टि कि देख सकते हैं बिल्कुल यहां से सोटिंग हमारी चली गई है तो दोस्तों यह कनफर्म हो चुका है मेरा कि आगे तरफ की जो छे सप्लाई है छे ट्रांजिस्टर है यह हमारी सोटिंग नहीं है तो अब दोस्तों इसे हमें पूना जोड़ देंगे और जोडने के बाद इस में हम चेक कर लेते हैं कि देख सकते हैं इसमें सोटिंग अभी भी है जो कि आगे वाले में कहीं भी सोटिंग नहीं है दोस्तों फिर आप देख ले हैं यहां से हमारी कोई सोटिंग नहीं दोस्तों ट्रांजिस्टर हमारी बिल्कुल लोके है तो कोई एक भी समस्य बनती है दोस्तों तो अब हम पिछे तरफ की सप्लाई जो है उसे हम खूल लेते हैं और खूलने के बाद कौन सी ट्रांजिटर एक हमारी खराब है जिसके कारण पूरी की एंप्लिफायर को डेड़ करके रखा हुआ है वह भी हम आपके सामने दिखाएंगे भी तो दोस्तों अगर आप हमारे चैनल में पहली बार विजिट किये हुए हैं पहली बार देख रहे हैं दोस्तों तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें क्योंकि दोस्तों मैं ड आप लोग जीस तरह से मुझे सपोर्ट किये हुए हैं तो प्लीज दोस्तों सपोर्ट बनाए रखें और इस वीडियो के माध्यम से आप जरूर कुछ न कुछ सिखें इसमें से ताकि आपका भी भविश्च में कुछ न कुछ कहीं न कहीं जरूर काम आए तो देख सकते हैं दोस्तों इसकी जो प्रोब्लम है वह हमारी मिल चुकी है कि सबसे आगे की तो जो फेल द बच हworking दोस्तों इसकी डिन ठीक है देखना और यहाँ पे वहाँ पर ठीक है दोस्तों और यहां सबसे उपर वाली ट्रांजुटर जो है वह खराब है कि मैं देख सकते हैं यहाब यहीश्टिंग बता रहे हैं तब हम सब से उपर की जो ट्रांस्टर है दोस्तों उसे हम खोल लेते हैं उसकी जो पीन है उसे हम साफ कर लेंगे शोल्डिंग निकाल देंगे उसको और फिर हम मल्टिमेटर से चेक करके कानफर्म कर लेंगे तो इसकी जो लेग है बिल्कुल ही हम साफ करनेंगे और देख सकते हैं यहां से इसकी सोटिंग कि दिखे दोस्तों मनें तीनों पैर को इसकी दो साइड कर दीया और दुसरा ट्रांजिटर देख सकते हैं विलकुल्ग कंनी वीमारी हमारी पकड़ में आ चुकी है और उपर वाली जो ट्राशिटर है खराब हो चुका दोस्तों तो से बाहर निकालेंगे और इतने भी सप्लाइ एपने खोला हुआ था उस प्लाइब कर देंगे सब जोड़ देंगे फिर से तो बीमारी हमारी दोस्तों बहुत ही छोटी थी लेकिन इतना हमने घुमा फिरा करके आपको दिखाया है ताकि आपको अच्छी तरीके से समझ में आ जाए कि हमें कहां कहां पर चेक करना है आप दोस्तों अकबकाना नहीं है केवल हिमत रखिए आपको जरूर कुछ न कुछ निया सिखने को मिलेगा हमारे चैनल में तो देख सकते हैं इसकी जो प्रोब्लम है यह दोस्तों ट्राजिस्टर का तीनों पर तीनों लेक जो है वह हमने हटा दिया है यहां से देख लिजी बिल्कुल किलियर है तो दोस्तों एक बार हम इसमें लाइन इन्पूट करके द्खाते हैं कि तो स्विच ओन करते हैं दोस्तों देख सकते हैं दोनों घौन हमारी जो है चालु हो चुकी है और सिरीज बल्प ढद 이제 ऑव् Stitch के देख सकते मिल्क है बिल् कर लेंगे तो इस ट्रांजिटर को खोल लेते हैं और दूसरा ट्रांजिटर हम लगा के इसकी पूरी चेक कर लेते हैं तो दोस्तों प्रोब्लम बहुत छोटी ची थी लेकिन इतना घुमा करके हम को दिखाने का एक ही मकसद था ताकि आपको अच्छी तरीके से समझ में आ जा दम जाए तो यह देख सकते हैं यह ट्रॉस्टर बिल्कुल खराब है तो दोस्तों इसका इसका नबर जो है मिक्सदार मिक्सदार दोस्तों आवाज विल्कुल किलियर आ रही है हमारा ठीक हो चुका है अब दूसरा जोन का भी आवाज सुन लेते हैं इसमें भी कोई प्रोब्लम है या ठीक है जरा देख लेते हैं तो दूस्तों दोनों जोन हमारे कंप्रिट हो चुकी है तो वीडियो आपको कैसा लगा यह कमेंट में जरूर कि जैगा और अपने दोस्तों के साथ सेयर जरूर कि जैगा दूस्तों फिर मिलती हैं दोस्तों अगले वीडियो में नए रिपेरिंग के साथ तब bullish धन्यवाद द झाल, झाल, झाल. झाल झाल